राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम।
राष्ट्र सर्वप्रथम की बात कार्यक्रम में आप सभी राष्ट्रवासियों का हार्दिक स्वागत है।
संसद पर हमले की आज बाईसवीं बरसी है। आतंकी हमले के बाईस साल पूरे होने पर सदन में शहीदों को श्रद्धांजलि दी गई। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़, पीएम मोदी, गृह मंत्री अमित शाह ने सभी शहीदों को श्रद्धांजलि दी। वहीं पीएम मोदी ने उनके परिजनों से मुलाकात की। सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को Delhi Meerut regional rapid transit system के लिए धन उपलब्ध कराने में देरी के लिए दिल्ली सरकार की आलोचना की और कहा कि सरकार को राज्य सरकार के विज्ञापन से धन प्राप्त करने के अपने आदेश को पुनर्जीवित करने के लिए अदालत को मजबूर करने से बचना चाहिए। मोहन यादव ने बुधवार को मध्य प्रदेश के उन्नीसवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। मध्य प्रदेश में जगदीश देवड़ा और राजेंद्र शुक्ल भी उप मुख्यमंत्री बने। भारतीय जनता पार्टी ने हाल ही में संपन्न विधानसभा चुनाव दो हज़ार तेईस में तीन राज्यों मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में जीत हासिल कर सभी को चौंका दिया। नक्सल प्रभावित नारायणपुर जिले में नक्सलियों द्वारा किए गए आई ई ई डी बम विस्फोट की चपेट में आने से छत्तीसगढ़ सशस्त्र बल का एक जवान शहीद हो गया तथा एक अन्य जवान घायल। सबरीमाला में भगवान अयप्पा मंदिर में बुनियादी सुविधाओं की कमी के कारण स्थिति गंभीर होने के कारण पहाड़ी की चोटी पर स्थित मंदिर में भारी भीड़ उमड़ी। भाजपा युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने सबरीमाला में सचिवालय के बाहर केरल सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया। भाजपा नेता कुमुन्नम राजशेखरन ने राज्य सरकार पर भीड़ के कुप्रबंधन का आरोप लगाते हुए कहा कि मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि उन्हें इतनी भीड़ की उम्मीद नहीं थी। जम्मू कश्मीर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश की सबसे खूबसूरत और आधुनिक ट्रेनों में शुमार वंदे भारत की सौगात दी है। केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार ने उधमपुर से श्रीनगर के बीच वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन चलाने का फैसला किया है। आयकर विभाग पश्चिम बंगाल के आसनसोल में तृणमूल कांग्रेस के पूर्व विधायक सोहराब अली और उनके व्यवसायी मित्र इम्तियाज अहमद के परिसरों पर छापेमारी की है। ये संपत्ति कथित तौर पर लोहे के स्क्रैप व्यवसाय में उनकी भागीदारी से जुड़ी थी। भाजपा नेता विष्णुदेव राय ने छत्तीसगढ़ के चौथे मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। वह प्रदेश के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री भी हैं। छत्तीसगढ़ के राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंद ने उन्हें पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। दिल्ली के इंदिरा गांधी एयरपोर्ट पर कस्टम विभाग ने सोना जब्त किया है। कस्टम विभाग से मिली जानकारी के अनुसार अधिकारियों ने पंद्रह सौ ग्राम वाले तिरासी लाख रुपए का सोना पकड़ा है।
यू पी में प्रजातीय पुलिस सेवा संवर्ग के एक सौ सड़सठ अफसरों के तबादले कर दिए गए हैं। इसके तहत पुलिस उपाधीक्षकों, सहायक पुलिस आयुक्तों और सहायक सेना नायकों का स्थानांतरण किया गया है। आम आदमी पार्टी के विधायक भूपेंद्र भाई भयानी ने बुधवार को गुजरात विधानसभा से इस्तीफा दे दिया। खबरों की माने तो वह भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो सकते हैं। सपने नहीं हकीकत बुनते हैं, तभी तो सब मोदी को चुनते हैं। छत्तीसगढ़ से विष्णुदेव साय, राजस्थान से भजनलाल शर्मा, मध्य प्रदेश से मोहन यादव को पूर्व चेयरमैन स्थायी समिति, पूर्व निगम पार्षद दिल्ली नगर निगम विजेंद्र यादव की ओर से आप सभी को मुख्यमंत्री नियुक्त होने पर हार्दिक शुभकामनाएं। आपके चयन में सबका साथ और सबका विश्वास है। सर्वांगीण विकास के आपके हर प्रयास में हम आपके साथ रहेंगे। डबल इंजन सरकार की रफ्तार कभी कम नहीं होने देंगे। पूर्व शिक्षा मंत्री और मध्य प्रदेश के उज्जैन दक्षिण से तीन बार विधायक रहे मोहन यादव ने भोपाल के लाल परेड ग्राउंड में मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। इस दौरान राजेंद्र शुक्ला और जगदीश देवड़ा ने डिप्टी सी एम के तौर पर शपथ ली। कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और भाजपा शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने भाग लिया। इनमें पूर्व सी एम शिवराज सिंह चौहान से लेकर U P C M Yogi Adityanath, Maharashtra C M Eknath Shinde, Devendra Fadnavis जैसे बड़े नाम शामिल हैं।
महोदय, नियुक्त मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव अपने पद तथा गोपनीयता की शपथ ग्रहण करने के लिए यहाँ उपस्थित हैं। महोदय, कृपया अब आप नियुक्त मुख्यमंत्री जी को पद एवं गोपनीयता की शपथ ग्रहण कराएं।
मैं डॉक्टर मोहन यादव ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा। मैं मध्य प्रदेश के राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा।
मैं
मैं डॉक्टर मोहन यादव ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय मध्य प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा, उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा।
मैं जगदीश देवड़ा ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं सत्यनिष्ठा से प्रतिज्ञान करता हूं, विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा। मैं मध्य प्रदेश राज्य के उप मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा।
मैं
मैं जगदीश देवड़ा ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय मध्य प्रदेश राज्य के उप मुख्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा, उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा।
मैं राजेंद्र शुक्ला ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा। मैं मध्य प्रदेश राज्य के उप मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा।
मैं।
मैं राजेंद्र शुक्ला ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय मध्य प्रदेश राज्य के उप मुख्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा, उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा।
भाजपा नेता विष्णुदेव साय ने छत्तीसगढ़ के चौथे मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। वह प्रदेश के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री हैं। छत्तीसगढ़ के राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंद ने उन्हें पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी मौजूद रहे। वहीं अरुण साव और विजय शर्मा ने राज्य के उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है।
महोदय, नवनियुक्त मुख्यमंत्री श्री विष्णुदेव साय अपने पद तथा गोपनीयता की शपथ ग्रहण करने के लिए यहाँ उपस्थित हैं। निवेदन है कि कृपया नवनियुक्त मुख्यमंत्री को पद एवं गोपनीयता की शपथ ग्रहण कराएं।
मैं विष्णुदेव साय ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा।
मैं छत्तीसगढ़ राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा।
मैं
मैं विष्णु देव साय ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय छत्तीसगढ़ राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा, उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से ससूचित या प्रकट नहीं करूंगा।
नवनियुक्त उप मुख्यमंत्री श्री अरुण साव अपने पद तथा गोपनीयता की शपथ ग्रहण करने के लिए यहाँ उपस्थित हैं। निवेदन है कि कृपया नवनियुक्त उप मुख्यमंत्री को पद एवं गोपनीयता की शपथ ग्रहण कराएं।
मैं
मैं अरुण साव ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा। मैं छत्तीसगढ़ राज्य के उप मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा।
मैं
मैं अरुण साव ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय छत्तीसगढ़ राज्य के उप मुख्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा, उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे उप मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा।
केंद्रीय संचार मंत्री अश्विनी वैष्णव ने आज लोकसभा में डाकघर विधेयक दो हज़ार तेईस पर चर्चा करते हुए कहा कि पोस्ट ऑफिस को डाकघर का नेटवर्क कहा जाता है। उन्होंने कहा कि पिछले नौ वर्षों में पोस्ट ऑफिस को मेल डिलीवरी से सर्विस डिलीवरी में कन्वर्ट किया गया है। पोस्ट ऑफिस से बैंकिंग सिस्टम में परिवर्तित किया गया है, जिससे जन जन को इसका लाभ मिल रहा है।
डाकघर विधेयक दो हज़ार तेईस, माननीय मंत्री जी।
आज के इस पोस्ट ऑफिस बिल दो हज़ार तेईस द्वारा इंडियन पोस्ट ऑफिस एक्ट अठारह सौ अट्ठानवे को रिपील किया जाएगा। मान्यवर अध्यक्ष जी, जैसा कि हम सभी देश में जानते हैं, एक इतना रिलायबल नेटवर्क है देश भर में जिसको पोस्ट ऑफिस का डाकघर का नेटवर्क कहा जाता है। कई दशकों से, एक सदी से ऊपर का ये इसकी लेगेसी है और इस पूरे के पूरे सिस्टम को किस तरह से पिछले साढ़े नौ वर्षों में टोटली ट्रांसफॉर्म किया गया है, ये बिल, आज का जो बिल है, इस बिल वो बिल बेसिकली इस ट्रांसफॉर्मेशन को रिफ्लेक्ट करता है। मान्यवर अध्यक्ष जी, पिछले नौ वर्षों में पोस्ट ऑफिस को मेल डिलीवरी से सर्विस डिलीवरी में कन्वर्ट किया गया है। पोस्ट ऑफिस से एक बैंकिंग सिस्टम में कन्वर्ट किया गया है। कई इसके अच्छे उदाहरण हैं जो कि जन प्रभावी है, जिसमें देश में जन जन को इसका बेनिफिट मिला है। जैसे सर्विस डिलीवरी की बात करें तो पोस्ट ऑफिस के जरिए से पासपोर्ट बनाने की जो व्यवस्था बनी, उसके कई ऐसे अच्छे उदाहरण हैं। हिमाचल प्रदेश का एक उदाहरण है लाहौल स्पीति का। श्री संसार चंद जी, जिनको पासपोर्ट बनवाने के लिए पहले अगर शिमला जाना पड़ता तो तीन से चार दिन लगते, आज वो कुल्लू मुख्य डाकघर में ही पासपोर्ट ऑफिस सेवा केंद्र के खुलने से एक ही दिन में पासपोर्ट बन जाता है। वैसे ही उड़ीसा के बोलांगीर जिले में आदर्श पड़ा में रहने वाले एक बासठ वर्ष के भाई हैं श्री जगदीश चंद्र पात्रो, उनका पासपोर्ट बोलांगीर हेड ऑफिस में ही बन गया। इससे पहले इनको भुवनेश्वर तीन सौ चार सौ किलोमीटर दूर, तीन सौ किलोमीटर दूर भुवनेश्वर जाना पड़ता था। वैसे ही मान्यवर अध्यक्ष जी, सर्विस डिलीवरी की इस भावना में एक बहुत अच्छी पहल की गई डाक निर्यात केंद्र। डाक निर्यात केंद्र के माध्यम से बिल्कुल सुदूर रिमोट एरिया में रहने वाले जो हमारे भारत के नागरिक हैं, वो भी अपने हाथ से बनी हुई चीजें या फिर उस एरिया की लोकल चीजों को बहुत ही आसानी से डाकघर के माध्यम से निर्यात कर पा रहे हैं। जैसा एक एग्जाम्पल है, उत्तराखंड में रुड़की से बहन गंगा देवी, डाकघर निर्यात केंद्र द्वारा फ्रांस, कनाडा, स्पेन को ब्रास के आइटम्स एक्सपोर्ट कर रही है। वैसे ही जोधपुर की एक बहन है कमला देवी प्रजापति, वो सेरामिक नॉब्स अमेरिका और कनाडा एक्सपोर्ट कर रही है। भागलपुर बिहार के भाई अहमद नदीम, आसपास में जो रेशम की साड़ी और कपड़े का जो काम होता है उसकी जो कतरन होती है माननीय अध्यक्ष जी, उसकी बेकार सामग्री से बना के पर्दे, सोफा कवर, पिलो कवर इत्यादि बनाते हैं और ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, ब्रिटेन को एक्सपोर्ट करते हैं डाक निर्यात केंद्र के जरिए से। वैसे ही गोवा में बहन मोना डिसूजा है, वो पर्सनलाइज्ड फोटो फ्रेम सिंगापुर और यू ए ई निर्यात करती है। अध्यक्ष जी, डाकघर को डाक डिलीवरी से सर्विस डिलीवरी में कन्वर्ट किया और साथ ही साथ डाकघर को एक तरीके से पोस्ट ऑफिस से बैंकिंग सिस्टम में कन्वर्ट किया। तो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की अगर हम बात करें, उड़ीसा के गजपति जिले की पचानवे ईयर ओल्ड वृद्ध माता लबंग गया जी, उनको बड़ी तकलीफ होती थी चलने फिरने में, पचानवे इयर्स की है, बैंक तक जाके अपनी पेंशन लेने में दिक्कत होती थी। पोस्ट ऑफिस के द्वारा जब ये सर्विस दी गई तो उनके घर पे ये फैसिलिटी उनको आज पेंशन मिल जाती है। ऐसे बहुत सारे अनेक उदाहरण हैं जनसेवा के। तो माननीय अध्यक्ष जी, पासपोर्ट सेवा केंद्र से आज करीब करीब अब तक सवा करोड़ से अधिक देशवासियों को इसका लाभ मिल चुका है। देश में करीब करीब दस करोड़ छत्तीस लाख लोग ऐसे हैं जिन्हें घर बैठे अब तक उनतीस हजार करोड़ रुपए से ज्यादा का बेनिफिट घर तक पहुंचाया जा चुका है। किसी भी बैंक के अकाउंट होल्डर अकाउंट होल्डर हो, पोस्ट ऑफिस के इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस से आधार इनेबल्ड तरीके से अच्छे से आसानी से कनेक्ट करके आज सरकार की जो सुविधाएं हैं, जो लाभ है, वो लोगों को घर तक मिल रहे हैं पोस्ट ऑफिस के जरिए से। मैं सभी मान्यवर सांसदों से भी निवेदन करूंगा कि आप भी अपने क्षेत्र में इस फैसिलिटी का उपयोग कराएं और जितना हो सके अपने क्षेत्र के निवासियों का पोस्ट ऑफिस में इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में अकाउंट खुलवाएं तो उनका जो लाभ है वो लाभ आराम से घर बैठे मिल सकता है। मान्यवर अध्यक्ष जी, पोस्ट पेमेंट बैंक के जरिए से करीब करीब आठ करोड़ कस्टमर है, जिसमें से साढ़े तीन करोड़ कस्टमर तो बहनें हैं। तो ये आज इतनी बड़ी सुविधा है भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने दी है, जिससे जन जन के जीवन में एक बहुत बड़ा परिवर्तन आया है।
अभी समय है एक ब्रेक का, हम चलते हैं ब्रेक पर, आप कहीं जाए नहीं, छोटा सा break।
Powered by Kamal Buildtech Private Limited, fulfilling promises. With our professional team and experience of delivering projects in past, we guarantee you peace of mind and top quality work in an affordable price.
सपने नहीं हकीकत बुनते हैं, तभी तो सब मोदी को चुनते हैं। छत्तीसगढ़ से विष्णुदेव साय, राजस्थान से भजनलाल शर्मा, मध्य प्रदेश से मोहन यादव को पूर्व चेयरमैन स्थायी समिति, पूर्व निगम पार्षद, दिल्ली नगर निगम, विजेंद्र यादव की ओर से आप सभी को मुख्यमंत्री नियुक्त होने पर हार्दिक शुभकामनाएं। आपके चयन में सबका साथ और सबका विश्वास है। सर्वांगीण विकास के आपके हर प्रयास में हम आपके साथ रहेंगे। डबल इंजन सरकार की रफ्तार कभी कम नहीं होने देंगे।
और अधिक खबरों के लिए आप हमारे YouTube channel दैनिक इंडिया दर्पण को अभी सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
राष्ट्र सर्वप्रथम की बात कार्यक्रम में ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी राष्ट्रवासियों का स्वागत।
झारखंड के जामताड़ा जिले में आज आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार के अंतर्गत आयोजित कार्यक्रम में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने प्रतिभाग किया। इस अवसर पर कार्यक्रम को संबोधित करते हुए सी एम हेमंत सोरेन ने कहा कि आप सभी गांव, पंचायत, वार्ड में इन शिविरों के जरिए राज्य सरकार की लोक कल्याणकारी योजनाओं का लाभ अवश्य लें। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि समस्याओं का समाधान लोगों के द्वार पर ही किया जा रहा है। जहां रास्ता नहीं है वहां भी सरकारी पदाधिकारी लोगों के द्वार जाकर उन्हें योजनाओं से जोड़ने का काम कर रहे हैं।
आज जामताड़ा जिला के ये नूतनडीह गांव में आपकी योजना, आपकी सरकार, आपके द्वार कार्यक्रम के द्वारा उमड़ी यहाँ के सभी ग्रामीणों, किसान भाइयों, माताएं बहनें, नौजवान साथी, बड़े बुजुर्ग, हमारे राजनीतिक सामाजिक संगठन के सदस्यगण, मंचासीन हमारे महागठबंधन के सभी नेतागण, पत्रकार मित्रों, मैं आप सबका इस कार्यक्रम में हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज आप सबको मालूम है कि पूरे जामताड़ा जिला ही नहीं, पूरे झारखंड के गांव-गांव, पंचायत पंचायत में शिविर लग रहा है और उन शिविरों में कई सारे पदाधिकारियां पदाधिकारी मौजूद होते हैं और बगल में जैसा स्टॉल लगा हुआ है ऐसा ही अनेकों विभाग के स्टॉल भी लगे हैं। कोई वृद्धा पेंशन का स्टॉल है, कोई बिजली विभाग का है, तो कोई आवास का है, तो कोई सावित्रीबाई फूले योजना का है, तो कोई मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना का है, अनेकों प्रकार के। और उस पंचायत का पूरा घर से उठ करके माँ, बेटा, बेटी, पूरा परिवार उठकर उस शिविर में पहुंचकर अपने लिए क्या योजना है हमारे लिए सरकार ने बनाया है वो खोजने में लगे हैं। ये शिविर पहला शिविर नहीं है इस राज्य में। ये कार्यक्रम दो हज़ार इक्कीस में भी हम लोगों ने चलाया था, दो हज़ार बाईस में भी चलाया और अब दो हज़ार तेईस में चलाया। चौबीस तारीख से ये शिविर अलग अलग गांव पंचायतों में लग रहे हैं। अभी उनतीस तारीख तक ये शिविर गांव पंचायतों में लगते रहेंगे। जब हम पहला कैंप लगवाए दो हज़ार इक्कीस में, फिर दूसरा कैंप लगवाए दो हज़ार बाईस में, पहले कैंप से हमें पैंतीस लाख गांव से आवेदन मिले, दूसरा कैंप में लगभग पचपन लाख से अधिक आवेदन हमको गांव से मिला, तो लगभग एक करोड़ आवेदन समस्याओं का गांव से आने लगा। तो हमने माथा पकड़ लिया, अरे भाई ये क्या हुआ बीस वर्षों में? क्या ब्लॉक कार्यालय काम नहीं करता था? क्या जिला कार्यालय काम नहीं करता था जो इतना समस्या आ गया? फिर हम लोगों ने आपके इस आवेदन के माध्यम से गांव के अंदर मूल समस्याओं को जानने समझने का हमें मौका मिला और उसके अनुरूप हमने जितनी भी कार्य योजना बनाई आपके इस आवेदन के अनुरूप बनाया, क्योंकि हम जानते हैं अगर इस राज्य को मजबूत करना है तो सबसे पहले हमें अपने गांव को मजबूत करना पड़ेगा, तभी राज्य मजबूत हो सकता है। ये राज्य हमेशा से चुनौतियों के साथ आगे बढ़ता रहा है। आदिवासी, दलित, पिछड़ा, अल्पसंख्यक लोग बेचारे जीवन भर संघर्ष करते हैं और यही वजह है कि एकीकृत बिहार में इस राज्य के वासियों के आवाम के दिन ब दिन बद से बदतर होता जा रहा था। तब जाकर के आदरणीय दिसोम गुरु शिबू सोरेन जी ने अलग राज का एक लंबा लड़ाई लड़ा और इस लड़ाई को चालीस साल बीत गए, तब जाकर के दो हज़ार बीस ईस्वी में हमें अलग राज मिला। तो कई चीजें हैं, हमें पता है। आज कई गरीब गुरुआ लोग बेचारा कई त्योहार कई पर्व आते हैं, लेकिन पैसे के अभाव में एक कपड़ा नहीं खरीद सकता। अब झारखंड के हमारे गरीब बूढ़े बुजुर्ग, असहाय, कमजोर, कोई भी अब हर साल में दो बार उनको नया कपड़ा मिलेगा और त्योहारों में भी नया कपड़ा पहन के रहेगा। कई लोग आज भी सरकार को, सरकार की इन कार्रवाई से इतनी आशा उम्मीद जगी है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि मेरा ये काम कर दीजिए, मेरा ये काम कर देंगे। मैं पूरे इस राज्य की जनता से कहना चाहूंगा, आप सब लोगों से कहना चाहूंगा, ये अंधे बहरे गूंगे की सरकार नहीं है। ये सरकार के पास आंख भी है, कान भी है, नाक भी है और संवेदनशीलता भी है। एक एक करके इस राज्य की समस्या का समाधान होगा। अब हम उस राह पर चल पड़े हैं। आज उस बीमारू राज को हम मजबूत बनाने में लगे हैं कि आने वाला पच्चीस वर्षों तक में ये झारखंड इतनी ताकत पैदा कर ले कि अपने इस राज्य की हर चुनौतियों का सामना कर पाए और ये पिछड़ापन का कलंक को मिटाने में सक्षम हो पाए।
केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने नई दिल्ली में पूर्वोत्तर के विकास को लेकर प्रेस वार्ता को संबोधित किया। इस दौरान मीडिया को संबोधित करते हुए केंद्रीय मंत्री ने कहा कि हिंदुस्तान अब विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुका है। पीएम मोदी के नेतृत्व में देश तेजी से विकास कर रहा है। पूर्वोत्तर क्षेत्र भारत के विकास का पावर हाउस बनकर उभर रहा है। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी ने अपने नौ साल के कार्यकाल के दौरान क्षेत्र के लिए अपनी गारंटी से कहीं अधिक काम किया है और इस दौरान उपेक्षा का सामना करने वाले पूर्वोत्तर क्षेत्र में शांति और सुरक्षा बहाल हुई है। सड़क, रेलवे, जलमार्ग और हवाई संपर्क सहित बुनियादी ढांचे को बढ़ावा देने के लिए नौ वर्षों में क्षेत्र के आठ राज्यों को पांच लाख करोड़ रुपए से अधिक का अनुदान भी दिया गया है।
आप सबको मालूम है, हिंदुस्तान अब दुनिया की पांचवीं बड़ी शक्तिशाली अर्थव्यवस्था बन चुका है और पिछले नौ साल में हमारे देश के आदर्शवादी नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की नेतृत्व में देश के हर प्रांत विकास के रास्ते पर तेज से चलने लगा है। और आप सबको मालूम है, देश की एक प्रांत है नॉर्थ ईस्ट इंडिया, और नॉर्थ ईस्ट इंडिया आज से नौ साल पहले सबको मालूम थे किस हालत में रहे, लेकिन दो हज़ार चौदह में जब बीजेपी लेड एन डी ए सरकार बने और नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधानमंत्री बने, तब से प्रधानमंत्री जी ने नॉर्थ ईस्ट को विशेष रूप से ध्यान दिया और नॉर्थ ईस्ट की गरिमा, नॉर्थ ईस्ट की इतिहास, इन चीजों को उन्होंने सही अध्ययन और अनुसंधान से नॉर्थ ईस्ट को सुरक्षा, शांति और प्रगति देने के लिए प्रतिबद्ध हुई। और उन्होंने नौ साल जिस हिसाब से नॉर्थ ईस्ट के विकास के लिए नीति अपनाया, नॉर्थ ईस्ट के विकास के लिए कार्यक्रम रचना की और नॉर्थ ईस्ट विकास के लिए उन्होंने केंद्रीय मंत्रालय की सभी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की सभी मंत्री को यह निर्देश जारी की कि नॉर्थ ईस्ट को विशेष ध्यान देना होगा। हर मंत्री को अपने मंत्रालय की अलग अलग कार्यक्रम को नॉर्थ ईस्ट में सही समय पर लागू करना होगा, वो भी क्वालिटी इंप्लीमेंटेशन होना होगा, ऐसा निर्देश जारी की। और साथ साथ में जितने भी बड़े वरिष्ठ अधिकारी उन लोगों को भी कहा कि आपको भी नॉर्थ ईस्ट जाना होगा। तो ऐसे ही नॉर्थ ईस्ट को निरंतर ध्यान दिया और उन्होंने नॉर्थ ईस्ट को विशेष रूप से मनोबल देने के लिए और नॉर्थ ईस्ट का जो भी शक्ति, संपदा और संभावना को उजागर करने के लिए जो भी उन्होंने कदम उठाए वो सफल रहे। और इन दिनों में स्वयं प्रधानमंत्री जी चौंसठ टाइम, किसी प्रधानमंत्री ने इतनी बार नॉर्थ ईस्ट दौरा नहीं किया। और आपको एक आंकड़ा दूं, सारे कार्यक्रम में, सारे इनिशिएटिव में कितनी निष्ठा और भक्ति शामिल रहे। दो साल के अंदर अगर आप आंकड़ा देखें, हमारे केंद्रीय मंत्री का नॉर्थ ईस्ट तीन सौ बासठ टाइम्स विजिट किया है। इससे साफ जाहिर है कि नौ साल के अंदर आठ सौ से अधिक बार केंद्रीय मंत्री का नॉर्थ ईस्ट दौरा हुआ और अपने विभाग की, अपने मंत्रालय की अलग अलग कार्यक्रम सही समय पर लागू करने के लिए उन लोगों ने जो कदम उठाया, मजबूत कदम उठाया, नॉर्थ ईस्ट की जनता के साथ उन्होंने बातचीत की, संवाद की और एक वर्किंग होलिस्टिक रिलेशनशिप बनाने के लिए उन्होंने जो कदम उठाए मोदी जी के निर्देश के मुताबिक, आज ये सफल साबित हुई है। आज आप लोगों ने खुद देखा है कि नॉर्थ ईस्ट कैसे जाग उठा है। परम आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने कहा था नॉर्थ ईस्ट देश के अष्टलक्ष्मी है, यानी कि मोदी जी की जो गारंटी है, एक गारंटी पिछले नौ साल में जैसे उसको लागू की गई है और इसकी वजह से आज नॉर्थ ईस्ट ने अपना शक्ति दिखाने का काम किया है। और मोदी जी ने ये भी कहा था कि नॉर्थ ईस्ट कोई मामूली इलाका नहीं, देश का अष्टलक्ष्मी है। यानी कि हम इसको कह सकते हैं कि this is the power house of India's growth. तो इसलिए पिछले नौ साल के अंदर मोदी जी के गारंटी ने जो भी गारंटी उन्होंने दी थी उससे अधिक करके दिखाए। मोदी जी के गारंटी ने अष्टलक्ष्मी को नौ साल के अंदर पांच लाख करोड़ के अनुदान से सजाया है और मोदी जी ने जो संकल्प ली, इस संकल्प को सही निभाया है। तो इसलिए आज नॉर्थ ईस्ट में अलग अलग जो कार्यक्रम सफल रूप से लागू की गई है, इसके वजह से आज नॉर्थ ईस्ट सिर्फ देश के अंदर ही नहीं, दुनिया की मानचित्र में नॉर्थ ईस्ट को एक मर्यादापूर्वक जगह मिला है। ये जगह देने का काम भी मोदी जी ने किया है। आज नॉर्थ ईस्ट एक पीसफुल रीजन बन चुका है, क्योंकि परम आदरणीय प्रधानमंत्री जी का मजबूत निर्णय के वजह से, सिद्धांत के वजह से, कदम के वजह से आज नॉर्थ ईस्ट में एक शांति का वातावरण सृष्टि हुई है और इस शांति के वातावरण में लोगों ने अपने विकास की सिलसिले में अपने आप को जोड़ने के लिए उनको एक सुनहरा मौका मिला है। तो पिछले दिनों में जो भी इस विषय पर कार्यक्रम रचना की गई है, इसमें आपने खुद देखी है, मोर देन आठ हज़ार मिलिटेंट ने सरेंडर की है और अधिक से प्रांतों से arm forces special power act को विड्रॉ की गई है। इसका मतलब साफ है कि आज जिस शांति का वातावरण है, ये शांति का वातावरण के वजह से देश के अलग अलग प्रांतों से लोग नॉर्थ ईस्ट में इन्वेस्टमेंट करने लगे हैं। तो ये भी माहौल देने में परम आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने एक बड़े महत्वपूर्ण कदम ली है।
और अधिक खबरों के लिए आप हमारे YouTube channel दैनिक इंडिया दर्पण को अभी सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
आज हम इस कार्यक्रम में आपसे विदा लेते हैं। आप अन्य खबरों के लिए बने रहें। राष्ट्र सर्वप्रथम, वंदे मातरम, जाग उठा है भारत।
राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम, राष्ट्र सर्वप्रथम।